नमस्ते, navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और ये देखिए हम लग गए हैं अपने मंदिर को सजाने के लिए ग्लिटर सीट से। और जो पेंटिंग की जो रिंग होती है ना, इस तरह का लकड़ी वाला रिंग होता है, इसकी सहायता से ये देखिए ग्लिटर सीट से इस तरह से हमने फ्लावर्स पत्ते कट कर लिए थे और फटाफट से इसको तैयार कर दिया था। मंदिर को भी मैंने साफ़ करके और यहाँ पे माता रानी की चौकी लगेगी। और जैसे भी बनता है मुझसे नौ दिनों तक वैसे मैं माता रानी की सेवा करती हूँ। और बचपन से ही मुझे बहुत शौक़ रहता था, जब भी माता रानी आती है नौ दुर्गों में एक अलग ही एनर्जी का एहसास होता है, बहुत अच्छा लगता है। और और हम बहुत खुशनसीब हैं कि हम हिंदुस्तान में रहते हैं, जहाँ की हर बार हर महीने ही आप देखो अलग-अलग त्यौहार, अलग-अलग हमारी जो संस्कृति है उन्हें हम और भी करीब से जानते हैं। और ये देखिए यहाँ पे मैंने माता रानी के लिए एक बहुत ही प्यारा लहंगा लाया हुआ था मार्केट से, रेड कलर का, बहुत ही सुंदर लग रहा था। और ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने सजाया था, रेड कलर का उनका लहंगा और चुन्नी, इस तरह से माता रानी को विराजमान किया था। सादा सिंपल जैसा ही जैसा भी बनता है उस तरह से मैं ये पूजन करती हूँ। और ये देखिए तैयार होने के बाद बहुत अच्छा लग रहा था, लाइटिंग वगैरह मैंने लगा दी थी। नौ दिनों में बहुत ही अलग एक आपको एक शक्ति का एहसास होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और हो भी क्यों ना। ये देखिए यहाँ पे हमने धूप बत्ती वगैरह हवन वगैरह भी आ, करा था, जो माता रानी को धूप वगैरह दिया जाता है वो। और हम सच में बहुत ही खुशनसीब है कि हम हिंदुस्तान में रहते हैं, जहाँ की हमें अलग-अलग त्यौहार, अलग-अलग हर तरह की जो चीज़ें हैं उन्हें देखने का हमें मौका मिलता है।
हमारे बच्चे भी काफ़ी इन
इन इन्हीं सब धर्म और इन्हीं सब त्योहारों की वजह से ही हमारे बच्चे भी काफ़ी कुछ सीखते हैं, उन्हें भी हर बार एक नया कुछ सीखने को मिलता है। उन्हें भी थोड़ा वक्त धार्मिक कार्यक्रमों में शामिल होने का मिलता है। नवरात्र में तो और गरबा वगैरह भी किया जाता है। और ये देखिए उसके बाद मैं थोड़ा रेडी हो गई थी, साड़ी वगैरह पहनकर मैंने माता रानी की आरती की थी। और इसी तरह से रहा आज का दिन। उम्मीद करती हूँ आज का ये minivlog आपको बहुत पसंद आया होगा। Thank you so much. Mata Rani आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें, आप सभी को स्वास्थ्य और खुशियाँ दें।